Hi friends, welcome back to Study Classes. So my dear friends, अगर आप सोच रहे हैं कि कोई आपको पुश करेगा, कोई मोटिवेट करेगा, तभी आप अपना दिसंबर JRF का प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, तो आप आज के इस वीडियो को ऐसा ही समझिए। तो अगर आप टारगेट कर रहे हो दिसंबर 2023 examination को, आपका गोल है JRF का या फिर NET का, तो I believe now is the right time to start your preparation. अभी क्या होता है कि अगर हम वेट करते हैं कि कब नोटिफिकेशन आएगा तब प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, then it gets a bit late. और हमारा जो सिलेबस है वी ऑल नो बहुत वास्ट है, बहुत बड़ा है। जब तक हम सिलेबस को ऊपर ऊपर से देखते हैं इट ऑल लुक्स डुएबल, हमें लगता है आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। बट एक्चुअल में जब प्रिपरेशन करने बैठते हैं, we start studying each and every topic of the syllabus, we start looking at the PYQs, then only we get to know the depth with which we have to study all these topics. तभी हमें पता लगता है कि एग्जामिनर जो है कितना डेप्थ में टॉपिक्स को आजकल पूछ रहा है, और ऊपर वाली सुपरफिशियल नॉलेज से तो आज के सवाल सॉल्व होने नहीं है, और सिंपली प्रिपरेशन से भी आपके जो एग्जामिनेशन के सवाल है वो सॉल्व नहीं होंगे। आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, प्रीवियस ईयर के सवाल भी लगाने हैं, टेस्ट सीरीज भी लगानी है। तो there are lot of things which which you need to do. और अगर आप अभी स्टार्ट करेंगे प्रिपरेशन को, then only you will be able to cover a substantial part of it till December. दिसंबर के अंदर एग्जामिनेशन एक्सपेक्टेड है, और अगर आप अभी सोचेंगे कितना टाइम आपके पास है, तो अभी अच्छे खासे आपके पास अराउंड 120 डेज तो होंगे, कम से कम 4 महीने तो आपके पास होंगे। और अगर आप अभी शेड्यूल बनाते हैं, टारगेट बना लेते हैं, तो आप आसानी से अपना जो प्रिपरेशन है वो कंफर्टेबल पेस पे कर सकते हैं। तो अगर मैं ऊपर ऊपर से ही आपको एक टाइम टेबल बताऊं, तो लेट्स सपोज कि जो 100 डेज है हमारे पास, उसमें हम हर एक 10 डेज में 2 यूनिट्स को कवर करेंगे, एक Paper 1 का, एक Paper 2 का। तो आने वाले 100 डेज में your preparation would be complete. और नेक्स्ट के जो लास्ट के 20 या 20 जितने भी डेज बचेंगे, 15-20 डेज बचेंगे, we can easily, we can easily devote these to revision और maybe practice of mock test. तो इसीलिए I would strongly urge कि प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, don't waste your time any more. अभी और वेट मत करो, ये मत सोचो कि एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन आएगा, डेट आएगा तभी स्टार्ट करेंगे, तब बहुत लेट हो जाएगा। I don't want कि आपका जो टाइम है वो वेस्ट हो। इट्स बेटर कि आप उसे जुडिशियसली यूज करें, फटाफट से अपने JRF के गोल को कंप्लीट करें और फटाफट से अपना जो पीएचडी है उस पर अपना काम स्टार्ट कर दे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye, take care, all the best.